सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Anupam Gyan को और बेल आइकन को दबाइए। Hello friends, welcome to Anupam Gyan channel. दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं सौरमंडल यानी सोलर सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं सौरमंडल क्या है। सौरमंडल सूर्य के चारों ओर अंडाकार पथ पर परिक्रमा करने वाले ग्रहों, उपग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतु, उल्कापिंडों को सौरमंडल कहते हैं। सौरमंडल में कुल आठ ग्रह हैं। 2006 के पहले नौ ग्रह थे, एक ग्रह प्लूटो आज लुप्त हो गया है। तो आठ ग्रह कौन कौन से हैं, आइए सुनते हैं। पहला ग्रह बुध, दूसरा शुक्र, तीसरा पृथ्वी, चौथा मंगल, पांचवा बृहस्पति, छठा शनि, सातवां अरुण, आठवां वरुण। तो आइए बारी बारी से सबके बारे में जानते हैं। सौर प्रणाली की खोज कोपरनिकस ने की थी तथा सौर गति का नियम केपलर ने दिया था। तो आइए सबसे पहले सूर्य के बारे में जानते हैं। सूर्य पृथ्वी का सर्वाधिक निकट का तारा है। सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें इकहत्तर प्रतिशत हाइड्रोजन, छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत हीलियम एवं दो दशमलव पाँच परसेंट अन्य तत्व हैं। सूर्य के केंद्र पर हाइड्रोजन के चार नाभिकीय मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करता है। इसके केंद्र पर नाभिकीय संलयन क्रिया होती है जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट तथा सोलह सेकंड का समय लगता है। अब आइए सूर्य के सबसे निकट का ग्रह नंबर एक बुध के बारे में जानते हैं। बुध मतलब मरकरी। यह सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है और सूर्य के सबसे निकट है। इस पर दिन अति गर्म और रात बर्फीली होती है। बुध सूर्य की परिक्रमा सबसे कम केवल अठासी दिन में पूरा करता है। इस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है, इसलिए यहाँ जीवन संभव नहीं है। सूर्य के निकट की दृष्टि से नंबर दो पर स्थान आता है शुक्र यानी वेनस का। शुक्र अन्य ग्रहों के विपरीत सूर्य की परिक्रमा पूरब से पश्चिम की ओर लगाता है, इसलिए इसका सूर्योदय पश्चिम से और सूर्यास्त पूरब में होता है। इसलिए शुक्र ग्रह को इवनिंग स्टार तथा मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं। आकार और घनत्व में पृथ्वी के समान ही है, इसलिए इसे कई नामों से जाना जाता है। पृथ्वी का जुड़वा तथा पृथ्वी की बहन इत्यादि नामों से इसे जाना जाता है। शुक्र ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है। शुक्र के वायुमंडल में पंचानवे प्रतिशत सी ओ टू तथा तीन दशमलव पाँच परसेंट नाइट्रोजन है।
सूर्य के निकट की दृष्टि से नंबर तीन पर स्थान आता है पृथ्वी का, यानी अर्थ का।
यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है।
पृथ्वी का विषुवत व्यास बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर तथा ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर है, यानी पृथ्वी के विषुवत व्यास तथा ध्रुवीय व्यास के बीच लगभग 43 किलोमीटर का अंतर है। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी हुई है। यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब 27 किलोमीटर प्रति मिनट की गति से घूमती है और यह एक चक्कर तेईस घंटे छप्पन मिनट चार सेकंड में पूरा करती है। जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। सूर्य के निकट की दृष्टि से नंबर चार पर स्थान आता है मंगल यानी मार्स का। मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है। आयरन ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल है। पृथ्वी के समान अपनी कक्षा से 25 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है, इसलिए यहाँ पर ऋतु परिवर्तन भी होता है। मंगल ग्रह पर वायुमंडल का पतला आवरण है जिसमें नाइट्रोजन एवं आर्गन गैस पाई जाती है। मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, फोबोस और डिमोस। डिमोस सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी एवं सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया, जो माउंट एवरेस्ट के तीन गुना अधिक ऊंचा है, इसी ग्रह पर पाया जाता है। सूर्य के निकट की दृष्टि से नंबर पाँच पर स्थान आता है बृहस्पति ग्रह यानी जुपिटर का।
बृहस्पति ग्रह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। यह मुख्यतः गैस और द्रव से मिलकर बना है, इसलिए बृहस्पति में ठोस भूमि का अभाव है, पर इसके उपग्रह ठोस पिंड है।
बृहस्पति के उपग्रहों की संख्या सौर मंडल में सबसे अधिक है। इसमें से गैनीमीड सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। सभी ग्रहों में इसकी रोटेशनल स्पीड सबसे अधिक 10 घंटे और इसको सूर्य की एक परिक्रमा लगाने में 12 वर्ष का समय लगता है। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच कुछ छोटे-छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। इसे क्षुद्र ग्रह कहते हैं। इसमें से सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह सीरस है। सूर्य से दूरी के अनुसार नंबर छह पर स्थान आता है शनि ग्रह का। यह आकार में सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इस ग्रह की विशेषता है कि इसके चारों ओर प्रकाश की कुंडली है जिसे वलय कहा जाता है। इस वलय की संख्या सात है। इसकी खोज गैलीलियो द्वारा की गई थी। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। शनि पर घनत्व जल से भी कम है, मतलब अगर इसे जल में रखा जाए तो यह तैरने लगेगा।
सूर्य से दूरी के अनुसार नंबर सात पर स्थान आता है अरुण यानी यूरेनस का। यह सौरमंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका परिभ्रमण शुक्र ग्रह की भांति यानी अरुण ग्रह भी सूर्य की परिक्रमा पूरब से पश्चिम की ओर लगाता है, इसलिए इसका सूर्योदय पश्चिम और सूर्यास्त पूरब में होता है। यह अपनी धुरी पर सूर्य की ओर इतना झुका हुआ है कि लेटा हुआ दिखाई देता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है।
इसके वायुमंडल में मीथेन अधिक मात्रा में उपस्थित है।
सूर्य से दूरी के अनुसार सबसे अंत में नंबर आठ पर स्थान आता है वरुण यानी नेपच्यून का।
यह हरे रंग का है और यह सूर्य के सबसे अधिक दूरी पर स्थित है।
मीथेन की अधिकता के कारण ही यह ग्रह का प्रकाश हरे रंग का है, इसलिए वरुण को हरा ग्रह भी कहा जाता है। अब आइए कुछ प्रश्नों को देख लेते हैं जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। प्रश्न एक, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बृहस्पति यानी जुपिटर। प्रश्न दो, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बुध यानी मरकरी। नंबर तीन, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा चंद्रमा यानी मून। नंबर चार, सूर्य से सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बुध यानी मरकरी। नंबर पांच, सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा वरुण नेपच्यून। नंबर छह, पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा शुक्र यानी वेनस। नंबर सात, सौरमंडल परिवार में सबसे चमकीला ग्रह कौन है? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? शुक्र यानी वेनस। नंबर आठ, सौरमंडल में सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बृहस्पति यानी जुपिटर। नंबर नौ, रात्रि में लाल दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मंगल यानी मार्स। नंबर दस, सौर मंडल का नीला ग्रह कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पृथ्वी यानी अर्थ। नंबर ग्यारह, भोर का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा शुक्र ग्रह को यानी वेनस को। नंबर बारह, सांझ का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो इसका उत्तर भी हो जाएगा शुक्र ग्रह को। नंबर तेरह, पृथ्वी की बहन किस ग्रह को कहा जाता है? तो इसका उत्तर भी हो जाएगा शुक्र ग्रह को। नंबर चौदह, हरा ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? तो उत्तर हो जाएगा वरुण यानी नेपच्यून को।
नंबर पंद्रह, विशाल लाल धब्बे वाला ग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बृहस्पति यानी जुपिटर को। नंबर सोलह, सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर गैनीमेड हो जाएगा। नंबर सत्रह, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा डिमोस। नंबर अठारह, सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा साइरस यानी डॉग स्टार। नंबर उन्नीस, सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा कोपरनिकस ने। नंबर बीस, ग्रहों की गति के नियम की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा केपलर। नंबर इक्कीस, पृथ्वी के सबसे निकट का तारा कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा सूर्य। नंबर बाईस, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में कितना समय लगता है? तो इसका उत्तर होगा तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड, यानी लगभग तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे। नंबर तेईस, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? उत्तर, चूंकि पृथ्वी अंडाकार पथ पर परिक्रमा करती है, जिसके कारण सूर्य से इसकी दूरी बदलती रहती है। सूर्य से पृथ्वी की अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर, यह कब होता है? तो यह चार जुलाई को होता है। सूर्य से पृथ्वी की न्यूनतम दूरी चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर, यह कब होता है? तो तीन जनवरी को होता है। नंबर चौबीस, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितने मिनट लगते हैं? उत्तर आठ दशमलव एक छः मिनट। नंबर पच्चीस, किस ग्रह के चारों ओर स्पष्ट वलय हैं? उत्तर शनि के। शनि के वलयों की संख्या कितनी है? तो सात। नंबर छब्बीस, उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? उत्तर रॉबर्ट पियरी। नंबर सत्ताईस, दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की थी? उत्तर एमंडसेन। नंबर अट्ठाईस, किसने सबसे पहले पृथ्वी की परिधि की माप की? तो इसका उत्तर हो जाएगा इरेटोस्थनीज ने। तो इतने प्रश्नों को आपने देख लिया, तो मैं आशा करता हूं कि इससे आपका सौरमंडल से संबंधित प्रश्न लगभग हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएंगे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good bye, thank you for watching. खुश रहिए, निरोग रहिए।